Hello, I'm Dr. Suhla Saxena, Head of Paediatric Gastroenterology and Hep Sai subetology at Manipal Hospital Delhi और आज हम डिसकस करेंगे बच्चों की Gut Health के बारे में बच्चों में एक Healthy Gut होना बहुत ज़रूरी है इसका मतलब कि बार बार पेट में दर्द होना, उल्टी, नौज्या या गट में healthy bacteria ना होना इस तरह की problems उनकी gut health अच्छी नहीं है इसको दर्शाथे है बच्चों में अगर बार-बार पेट डर्थ की शिकायत है डर्थ जो जनरली रात को होता है उन्हें सोने नहीं देता डर्थ जो उनकी physical activity या daily routine को affect करता है डर्थ जो उनको बार-बार होता है या कभी होके अपने आप ही ठीक हो जाता है डर्थ जिसकी वज़े से वो अपने you know school miss करते हैं अपनी daily activity नहीं कर पा रहे है second symptoms है vomiting जनरली बहुत सारे बच्चों में early morning vomiting होना loss of appetite, भूख ना लगना, खाने का मन ना करना, you know metallic taste होना, कई बच्चों को smell वला sensation होता है कि हर चीजों में से smell लाना, इसलिए उनका खाने का मन नहीं करता है बहुत सारे बच्चों को motion sickness भी होती है, कि school में चाते हैं, बस में बैठते हैं, वामिट कर देते हैं अगर इस तरह की problems बच्चों को regular basis पे हो रही है, इसका मतलब उनकी gut health थीक नहीं है and that needs to be properly evaluated and seen by a specialist